लिम्रा नियूज हम दिखाते हैं सच देश प्रदेश की सची खबरों के लिए देखते रहिए लिम्रा नियूज कानपूर में एक बीजेपी नेता पाटी की ही एक महिला के साथ कार में रंगरलिया मनाते हुए पकड़ा गया दोनों को उनके परिवार वालों ने पकड़ा इसके बाद नेता को उसकी पतनी और सास ने बीच सड़क पर चपलों से पीटा वही मैला की पिटाई उसके कारोबारी पती ने की, पिटाई से दोनों लहू लुगान हो गए, काफी देर तक सड़क पर ही हंगामा होता रहा, इस गटना का वीडियो भी वाइरल हो रहा है तड़क पर हो रहे हंगामे की सूचना पुलिस तक पहुची, जुही थाने की पुलिस दोनों पक्षों को अपने साथ ले गई पुलिस ने इस प्रकररण में भाजपा नेता की पत्नी की तहरीर पर चार लोगों पर एपायार दर्ज की है भाजपा नेता की कर्तूत से आनदपुर सोसाइटी के लोग भी परेशान थे कई लोगों ने पुलिस और परिवार वालों के सामने भाजपा नेता की कर्तूतों की गवाही दी है कानपूर बुल्देन खंड का छेतरी मंत्री है आरोपी नेता बाबु पुर्वा का मोहित सोनकर भाजपा का कानपूर बुंदेल खंड का छेतरी मंत्री है मोहित के एक्स्ट्रा मेरिटल अफेर के बारे में परिवार को पता था लेकिन सभी रंगे हाथ पकड़ना चाहते थे शैनिवार रात मोहित आनदपुरी सुसाइटी के केमपस में कार में भाजपा की एक महीला नेत्री के साथ था इसकी बनक परिवार वालों को लग गई पत्नी मोनी सोनकर और साथ समय ससुराल के लोगों ने कार में रंगरलिया मनाते हुए पकड़ लिया मोहित को उसकी पत्नी और ससुराल वालों ने बीच सड़क पर फीटना शुरू कर दिया बचने के लिए मोहित भागा तो उसे दोड़ा कर पकड़ा गया उसकी कार को भी इट मार कर तोड़ दिया गया महीला के कारोबारी पत्ती को भी मौके पर बुलाया गया वो मोहित के साथ पत्नी को देख कर आपा खो वैठा और उसमें दोनों को जम कर पीटा सड़क पर हंगामा होते देख आस पास के लोग भी मौके पर पहुच गए लोगों की सूचना पर जूगी थाने की पुलिस मौके पर पहुची और दोनों को थाने ले गई बाजपा नेता के खिलाफ उसकी पत्नी और महीला के कारोबारी पती ने जूगी थाने में तहरीर दी है एसीपी बाबु पुर्वा आलोक सींग ने बताया कि दोनों पक्षों में तहरीर मिली है आरोपी मोहित समित चार लोगों पर केस दर्ज कर लिया गया है आनदपुरी सोसाइटी के लोग भी परेशान थे मोहले के लोगों ने बताया कि बाजपा नेता रोजाना बाजपा नेतरी के साथ कार से आनदपुरी केमपस में रात में घंटो एक साथ बैठे रहते थे बाजबा नेता होने के चलते कोई विरोध करने की हिम्मद भी नहीं चुटा पा रहा था पकड़े जाने के बाद इलाके के लोगों ने भी पुलिस और परिवार के सामने खुल कर गवाही दी लिम्रा नियूस के लिए जेबा अली की रिपोर्ट